हेलो एवरीवन, आज का हमारा सवाल है the BCl3 is a planar molecule whereas NCl3 is pyramidal because. तो देखिएगा BCl3 एक planar molecule है जबकि NCl3 एक pyramidal है, ऐसा क्यों होता है? तो रीजन को देख लेते हैं क्यों ऐसा हो रहा है। तो देखेंगे यहाँ पे बोरोन के पास तीन क्लोरीन एटम है और साथ ही साथ यहाँ पे कोई लोन पेयर बोरोन के पास नहीं है। जब कोई लोन पेयर नहीं है तो ऐसे में ये कितने एंगल पे रहना पसंद करेंगे, वन एट्टी, वन ट्वेंटी पे, और इसलिए इसका शेप का नाम हो जाता है ट्राइगोनल प्लेन। कोई लोन पेयर नहीं है। अब जरा इमेजिन करो NCl3 को, तो NCl3 में क्या होगा ना, सब कुछ सेम रहेगा। मैं देखो इसी BCl3 के जैसा पहले मैं स्ट्रक्चर बना देता हूँ, ठीक है ना, ताकि आपको समझ में अच्छे से आए। NCl3 पहले मैंने बनाया, लेकिन नाइट्रोजन के पास होता है वैलेंस सेल में पांच इलेक्ट्रॉन, पांच में से ये तीन इलेक्ट्रॉन तो चला गया बॉन्डिंग में, एक पेयर बचा हुआ है, और ये जो एक पेयर बचा हुआ है ना वो क्या करेगा, इस तीनों बॉन्ड को रिपेल करेगा और रिपेल करके ये pyramidal बना देगा। मतलब जैसे आप मिस्र का पिरामिड देखे हो ना, वैसा कुछ स्ट्रक्चर बना देगा। मतलब ये Cl नीचे आ जाएगा, थोड़ा सा ये, ये Cl नीचे आ जाएगा, ये Cl नीचे आ जाएगा, ये Cl नीचे आ जाएगा, एक लोन पेयर होगा। ऐसा क्यों हुआ? देखो ये Cl सबके सब पहले प्लेन में थे लेकिन अब चेंज हो गया। थोड़ा सा इसको मैं आपको थ्री डी में इमेजिन करवाना चाहता हूँ। ये देखो किस तरह से, अब देखो थोड़ा सा यदि आप इमेजिन कर पा रहे हो तो आपको समझ में आ जाएगी ये किस तरह का स्ट्रक्चर आपका पिरामिड बन रहा है, ठीक है ना। ये आपका एक pyramidal ज्योमेट्री बन गया। यदि लोन पेयर नहीं होता तो फिर ये आपका बिल्कुल प्लेन, प्लेन में आ जाते तीनों के तीनों क्लोरीन, और ये आपका नाइट्रोजन धीरे धीरे नीचे जाके इस यहाँ पे जाके बैठ जाता। यदि इमेजिन कर पा रहे हो तो बिल्कुल ये स्ट्रक्चर हो जाता। लेकिन क्या हो गया, एक लोन पेयर आने की वजह से क्या हो गया, इसको थोड़ा सा बेंड कर दिया और ये शेप pyramidal में कन्वर्ट हो गया। तो ये जो pyramidal में आ रहा है वो due to lone pair, bond pair और रिपल्सन की वजह से। ओके, तो चलिए आगे करके चारों ऑप्शन को हम लोग रीड कर लेते हैं। BCl bond is more polar than NCl bond. ज्यादा पोलर कौन होगा, BCl bond होगा या NCl bond? तो बोरोन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो यार काफी कम होता है नाइट्रोजन से, नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ज्यादा पोलर कौन होगा, नाइट्रोजन होगा। बाय the way यहाँ planar मॉलिक्यूल और pyramidal की बात करें तो इसमें तो यार पोलर और नॉन पोलर से कोई मतलब ही नहीं है, तो ऑप्शन ए तो होगा ही नहीं। NCl bond is more covalent than BCl bond, again इससे कोई मतलब नहीं है। Nitrogen atom is smaller than boron atom, small और लार्ज से भी कोई मतलब नहीं भाई, कौन छोटा कौन बड़ा, हमको तो भाई इस लोन पेयर से मतलब है। BCl3 है नो लोन पेयर, बोरोन के पास कोई लोन पेयर, लेकिन NCl3 के पास लोन पेयर है और इसी लोन पेयर की वजह से इसका जो शेप है वो आपका pyramidal हो गया। होप यू अंडरस्टैंड। तो इस सवाल का सही जवाब जो है वो आपका ऑप्शन डी हो गया। Hope you understand this question. Thank you for watching video.